Hello friends, welcome back to my svmedicourse channel. आज हम vital sign के पार्ट सेकेंड वीडियो को देखेंगे, जिसमें हमने आपको pulse, respiration, bloodpressure के बारे में बताया है। अपने फर्स्ट वीडियो में हमने vital sign के इंट्रोडक्शन और body temperature के बारे में डिस्कस किया है। अगर आप हमारे फर्स्ट वीडियो को नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिए हैं, आप वहां से vital sign के फर्स्ट पार्ट को देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम pulse के बारे में समझेंगे कि pulse क्या होता है। यहाँ हम देखेंगे pulse क्या होता है। तो pulse एक रिदमिक डायलेशन है, जिसमें कि हमारी हार्ट की जो लेफ्ट वेंट्रिकल होती है उनके कंट्रैक्शन होने के दौरान ब्लड आर्टरी को फोर्स करता है और हमारी जो आर्टरी होती है राइज और फॉल होती है। उस दौरान जो बीट उत्पन्न होता है उसी को हम pulse कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिम्फोग्राफी, जिसमें हम pulse के बारे में स्टडी करते हैं उसको हम सिम्फोग्राफी कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे फैक्टर अफेक्टिंग pulse, यानी कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि pulse को अफेक्ट करता है। सबसे पहले हम एज की बात करेंगे, यानी कि अगर कोई पर्सन यंग एज का है तो उनका जो pulse रेट होता है वो रैपिड रहता है। अगर कोई पर्सन एडल्ट एज में है तो उनका जो pulse रेट होता है वो नॉर्मल रेंज में रहता है। बट अगर कोई पर्सन ओल्ड एज में चला गया है तो उनका जो pulse रेट होता है वो स्लो रहता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेक्स, यानी कि मेल के अपेक्षा फीमेल का जो pulse रेट होता है वो स्लाइटली इंक्रीज रहता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इमोशन एंड पेन, यानी कि अगर कोई पर्सन इमोशनली रूप से डिस्टर्ब है या मेंटली रूप से डिस्टर्ब है तो उस दौरान भी उनका जो pulse रेट होता है वो इंक्रीज रहता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पोस्चर, यानी कि अगर कोई पर्सन स्टैंडिंग पोजीशन में है और कोई पर्सन सिटिंग पोजीशन में है तो सिटिंग पोजीशन वाले पर्सन के अपेक्षा जो पर्सन स्टैंडिंग पोजीशन में है उनका जो pulse रेट होता है वो स्लाइटली या टेम्पोररी रूप से इंक्रीज रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है फिजिकल एक्सरसाइज। अगर कोई फिजिकल एक्सरसाइज कर रहा है उस दौरान भी उनका जो pulse रेट होता है वो इंक्रीज रहता है। नेक्स्ट बात करेंगे डिजीज़ कंडीशन, यानी कि अगर किसी पर्सन से ब्लड लॉस हो गया है या फिर वो इंजर्ड हुआ है पर्सन या शॉक का कंडीशन है या कोई हार्ट डिजीज़ है तो उस दौरान भी उनका जो pulse रेट होता है वो इंक्रीज रहता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक ऑफ pulse. Pulse के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, जिसमें है rate, rhythm, tension and volume. सबसे पहले हम रेट देखेंगे, रेट क्या होता है। Rate is the number of pulse beats in one minute, यानी कि एक, एक मिनट के दौरान जो pulse बीट होता है उसको हम कहते हैं रेट। नेक्स्ट पॉइंट है rhythm. Rhythm is the space और interval of two pulse rate, यानी कि दो pulse रेट के बीच का जो स्पेस या जो इंटरवल होता है उसको हम रिदम कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे वॉल्यूम, यानी कि it is the fullness of the artery, it is force of blood felt at each beat, यानी कि ब्लड के द्वारा आर्टरी पर जो फोर्स पड़ता है, जो दबाव पड़ता है, उसके द्वारा जो बीट उत्पन्न होता है उसको हम कहते हैं वॉल्यूम। नेक्स्ट पॉइंट हम बात करेंगे tension. It is degree of compressibility and depend upon the resistance of the wall of the artery, यानी कि आर्टरी के वॉल पे जो भी कंप्रेस, जो भी दबाव पड़ता है उस चीज़ को हम कहते हैं टेंशन। यहाँ हम बात करेंगे साइट ऑफ pulse, यानी कि जो भी हम pulse लेते हैं कहाँ कहाँ से हम pulse को फिल कर सकते हैं, जिसमें फर्स्ट है टेम्पोरल आर्टरी। जो टेम्पोरल आर्टरी से हम pulse फिल करते हैं वो कहाँ पे होता है, टेम्पोरल बोन के पास होता है। सेकेंड है कैरोटिड आर्टरी, जो कि नेक के साइड में ये प्रेजेंट होता है कैरोटिड आर्टरी। नेक्स्ट है एपिकल pulse साइट, जो कि फोर्थ और फिफ्थ जो इंटरकॉस्टल स्पेस होता है चेस्ट रीजन में, वहाँ से हम एपिकल pulse को फिल करते हैं, जो कि यूजुअली इन्फेंट में किया जाता है। नेक्स्ट है ब्रेकियल आर्टरी। ब्रेकियल आर्टरी जो होती है वो एल्बो के एबव होती है, यानी कि एल्बो के ऊपर होता है। नेक्स्ट है रेडियल और अल्नर आर्टरी। जो रेडियल या फिर अल्नर आर्टरी जो होती है वो रिस्ट के सामने प्रेजेंट होती है, वहाँ पे हम फिल करते हैं, जो कि ज़्यादातर रेडियल आर्टरी का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है फिमोरल आर्टरी, जो कि ग्रोइन एरिया में प्रेजेंट होता है। पॉप्लिटियल आर्टरी जो कि घुटने के पीछे प्रेजेंट होता है। पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी जो कि मीडियल मैलियोलस के पीछे होता है। और लास्ट है डोर्सल पेडिस आर्टरी, जो कि फुट पे पाया जाता है। अब हम आपको इमेज के माध्यम से समझाएँगे कि कौन सी आर्टरी कहाँ पे प्रेजेंट होती है, जिसमें सबसे पहले हम आपको टेम्पोरल आर्टरी के बारे में बताएँगे, जो कि कान के ऊपर पाया जाता है, टेम्पोरल आर्टरी जो टेम्पोरल बोन होता है। सेकेंड है कैरोटिड आर्टरी, जो कि नेक के साइड में यहाँ पे पाया जा रहा है कैरोटिड आर्टरी। उसके बाद ब्रेकियल आर्टरी, जो कि एल्बो के एबव पाया जा रहा है ब्रे, ब्रेकियल आर्टरी। उसके बाद रेडियल और अल्नर जो आर्टरी है वो रिस्ट के जस्ट सामने प्रेजेंट है, यहाँ पे हम फिल करते हैं रेडियल और अल्नर आर्टरी को। उसके बाद है फिमोरल आर्टरी, जो कि ग्रोइन एरिया में प्रेजेंट होता है थाई के पास।
उसके बाद है पॉप्लिटियल आर्टरी। पॉप्लिटियल आर्टरी जो होता है वो नी के पीछे प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है पोस्टीरियर टीबियल आर्टरी। यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट दिख रहा है ये है पोस्टीरियर टीबियल आर्टरी। उसके बाद डॉर्सल पेडिस जो होता है यहाँ पे फुट के पास पाया जाता है। यहाँ से हम नाइन रीजन होते हैं जहाँ जहाँ से हम क्या करते हैं pulse को फिल कर सकते हैं। जो कि एपिकल जो होता है वो कहाँ पे होता है, चेस्ट के फोर्थ और fifth intercostal space left side हम इसको फिल करते हैं। अब प्रोसेस क्या होता है, जो भी pulse लेने का जो प्रोसेस होता है यहाँ पे आप इमेज के माध्यम से देख सकते हैं। यहाँ फर्स्ट जो इमेज है यहाँ पे कैरोटिड आर्टरी को फिल किया जा रहा है और जो सेकंड इमेज है यहाँ पे यहाँ पे रेडियल आर्टरी को फिल किया जा रहा है विथ टू फिंगर। नेक्स्ट हम बात करेंगे pulse rate according to age, यानी कि एज के अकॉर्डिंग pulse रेट क्या-क्या होता है। जिसमें फर्स्ट है बिफोर बर्थ, यानी कि अभी जो बेबी है इंट्रा यूटेराइन लाइफ में है तो उस दौरान उनका pulse रेट क्या होता है, यानी कि फीटल हार्ट साउंड क्या होता है। तो उस समय अगर हम फील करते हैं उनके pulse रेट या फिर हार्ट रेट को, तो उनकी जो वैल्यू आती है 140 से 150 बीट पर मिनट होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एट बर्थ, यानी कि न्यू बॉर्न का अगर pulse रेट हम लेते हैं या फिर हार्ट रेट लेते हैं तो उनका आता है लेवल 130 से 150 बीट्स पर मिनट आता है। एक साल के बच्चे का pulse हम फिल करते हैं तो 115 से 130 बीट्स पर मिनट आता है। अगर 4 से 8 साल के बच्चे का हम pulse लेते हैं तो 86 टू 99 बीट्स पर मिनट आता है। अगर कोई 8 से 15 साल का, पंद्रह साल के एज का है तो उनका pulse अगर हम फील करते हैं तो 80 से 86 बीट्स पर मिनट आता है। एडल्ट एज में नॉर्मल जो pulse रेट होता है वो 72 से लेकर 80 बीट्स पर मिनट होता है। ओल्ड एज में अगर कोई पर्सन चला जाता है तो उनका जो pulse रेट होता है वो डिक्रीज होने लगता है, जो कि नॉर्मल जो वैल्यू होती है वो 60 से 70 बीट्स पर मिनट होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि अगर हार्ट रेट या जो pulse रेट है एबनॉर्मल होने लगे तो उस कंडीशन को, उस टर्मिनोलॉजी को हम क्या बोलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने नॉर्मल के बारे में बताया है कि जो नॉर्मल हार्ट रेट होती है एडल्ट एज में तो वो कितना होता है, सिक्सटीन टू एटी या फिर sixteen to hundred beats per minute होती है, जिसमें कि इसका जो रेट रिदम होता है वो नॉर्मल होता है, रेगुलर होता है। बट अगर एबनॉर्मल कंडीशन में चला जाए तो या तो टैकीकार्डिया होता है या फिर ब्रेडिकार्डिया होता है। तो टैकीकार्डिया हम कब कहते हैं, जब हार्ट रेट फास्ट हो जाता है। कहने का मतलब ये कि जब हार्ट रेट हंड्रेड बीट पर मिनट से एबव होने लगता है तो उसको हम टैकीकार्डिया कहते हैं। और ये टैकीकार्डिया कब होने लगता है, इसके कॉजेज क्या हैं, तो एक्सरसाइज की वजह से हार्ट रेट फास्ट हो सकता है, या इन्फेक्शन लगने की वजह से हो सकता है, या फिर एक्साइटमेंट की वजह से हो सकता है, शॉक की वजह से, या फिर हार्ट अटैक के कंडीशन में टैकीकार्डिया देखने को मिलता है। नेक्स्ट है ब्रेडिकार्डिया यानी कि स्लो हार्ट रेट। इसमें क्या होता है कि जो हार्ट रेट होता है वो नॉर्मल से डिक्रीज कर जाता है, यानी कि 16 बीट पर मिनट से हार्ट रेट डिक्रीज होता है, उसको हम कहते हैं ब्रेडिकार्डिया। कॉजेज क्या होते हैं, स्लीप, रेस्ट या फिर कोई भी ड्रग है जो कि ओवरडोज ले लिया जा रहा है उस ड्रग्स का, तो उसके वजह से होता है, या फिर हाइपोक्सिया के कंडीशन में ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रोसीजर ड्यूरिंग pulse, जिसमें फर्स्ट पॉइंट है explain the procedure to patient and check if the patient had been involved in any activity. यानी कि पेशेंट को हम क्या करेंगे, होल प्रोसीजर को एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद हम ये चेक करेंगे कि जो पर्सन है वो किसी भी टाइप की एक्टिविटी या फिर एक्सरसाइज तो करके नहीं आया है। अगर वो किसी भी टाइप की एक्टिविटी या एक्सरसाइज करके आता है तो हम उस पर्सन को टेन मिनट रेस्ट करने के लिए कहेंगे। अगर उसको हम रेस्ट करने के लिए नहीं कहते हैं, अगर वो कोई एक्टिविटी करके आता है तो उनका जो pulse रेट होता है वो इंक्रीज हो सकता है या फिर इंक्रीज उनकी रीडिंग बता सकती है, जिसके वजह से उनकी जो रीडिंग होती है वो इनकरेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, select the pulse site, usually radial pulse is selected. यानी कि pulse साइट को हम सेलेक्ट करेंगे जो कि ज़्यादातर आमतौर पे रेडियल pulse को ही चूज किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हम बात करेंगे provide comfortable position of the patient for radial pulse. जब रेडियल pulse हम फिल कर रहे हैं उस दौरान हम पर्सन को क्या करेंगे, कंफर्टेबल पोजीशन में लेटा देंगे। नेक्स्ट पॉइंट बात करेंगे place the finger tips, index and middle fingers over the radial pulse area. यानी कि pulse लेने का जो प्रोसेस होता है वो कौन-कौन से फिंगर का हम यूज करते हैं, तो जो हमारा इंडेक्स फिंगर होता है और जो मिडिल फिंगर होता है, इसके सहारे हम क्या करेंगे, pulse को फिल करते हैं उनके टिप्स के थ्रू। यानी कि जो इंडेक्स फिंगर होता है और जो मिडिल फिंगर होता है उनका जो टिप हिस्सा होता है, ऊपरी जो हिस्सा होता है, उससे हम क्या करते हैं, रेडियल pulse को फिल करते हैं। यहाँ आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात कही गई है कि हम कभी भी pulse लेने के दौरान थंब का यूज नहीं करते हैं, वहाँ हमेशा हम इंडेक्स और मिडिल फिंगर का यूज करते हैं। थंब से अगर हम pulse लेते हैं तो pulse की जो वैल्यू होती है वो मिस्टेक हो सकती है, वो इनकरेक्ट हो सकता है। एक और इम्पोर्टेंट बात क्या है कि अगर हम किसी पर्सन का pulse रेट एक मिनट के बजाय थर्टी सेकेंड के लिए ले रहे हैं तो उस दौरान क्या करते हैं कि जितनी उसकी वैल्यू आ रही है, पेशेंट की जितनी वैल्यू आ रही है, उसमें हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं अगर थर्टी सेकेंड के लिए लेते हैं तो।
जैसे कि अगर हम किसी पेशेंट का थर्टी सेकेंड के लिए pulse फील कर रहे हैं तो उस दौरान थर्टी सेकेंड के अंदर उनका जो pulse है वो थर्टी थ्री आ रहा है, तो उसमें हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो उसके बाद क्या करेंगे, हम उसकी नॉर्मल वैल्यू पता कर सकते हैं। लेकिन ये जो प्रोसेस है बिल्कुल एक्यूरेट नहीं है, लेकिन फिर भी हम इसका यूज कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन का हम फिफ्टीन सेकेंड के लिए pulse फील कर रहे हैं तो उसमें हम क्या करेंगे, फोर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे respiration, जो कि अभी तक हमने pulse के बारे में बात किया है, अब हम respiration के बारे में बात करेंगे। Respiration क्या है, जो कि vital sign का ही एक ये हिस्सा है। यहाँ हम respiration के डेफिनेशन को समझेंगे। Respiration is the act of breathing, यानी कि जो respiration होता है वो सांस लेने की एक प्रक्रिया होती है। It is the process of taking in oxygen and giving out carbon dioxide. इस प्रोसेस में हम ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। Respiration constitute inspiration, expiration and pause. जो respiration होता है उसमें वो कौन-कौन सी प्रक्रिया से होती है, तो इंस्पायरेशन होता है, एक्सपायरेशन होता है और पॉज होता है। अब हम समझेंगे इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन और पॉज क्या होता है। इसमें सबसे पहले है इंस्पायरेशन, यानी कि ऑक्सीजन लेने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, इंस्पायरेशन कहते हैं। और एक्सपायरेशन क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स के थ्रू बाहर निकालने की प्रक्रिया को हम एक्सपायरेशन कहते हैं। नेक्स्ट है पॉज। पॉज क्या होता है, interval between inspiration and expiration, यानी कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन के बीच के इंटरवल को हम पॉज कहते हैं। यानी कि सांस लेने की प्रक्रिया और सांस छोड़ने की प्रक्रिया के बीच का जो इंटरवल होता है उसको हम पॉज कहते हैं। नॉर्मल respiration रेट जो होता है वो 16 टू 20 ब्रीथ पर मिनट होता है। और नॉर्मल respiration को हम किस नाम से जानते हैं, यूपनिया के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ respiration, जिसमें फर्स्ट है रेट। रेट का मतलब क्या होता है कि एक मिनट के दौरान रिस्पायरे जो respiration दर होता है, जो श्वास दर होता है, उसको हम देखते हैं, उसी चीज़ को हम रेट कहते हैं। जो कि एज के अकॉर्डिंग इसको डिवाइड किया गया है कि कौन से एज में कितना respiration रेट होता है। एट बर्थ क्या होता है respiration rate, thirty to forty breath per minute होता है। एक साल के दौरान जो respiration रेट होता है वो twenty six to thirty breath per minute होता है। दो साल के दौरान जो respiration रेट होता है 20 से 26 ब्रीथ पर मिनट होता है। एडोलिसेंस एज में जो respiration रेट होता है वो 20 ब्रीथ पर मिनट होता है। एडल्ट एज में यानी कि नॉर्मल जो एज है उस दौरान क्या होता है, normal value 16 to 20 breath per minute होता है। और ओल्ड एज में जो respiration रेट होता है वो स्लो हो जाता है और कितना होता है, 10 to 24 breath per minute होता है। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक की बात करेंगे rhythm. In a normal respiration rhythm is normal, यानी कि नॉर्मल respiration के दौरान जो रिदम होता है वो नॉर्मल होता है। Critically ill clients and person nearing death are found to have irregular respiration. अगर कोई पर्सन डेंजरस डिजीज से सफ़र कर रहा है या वो पर्सन जो कि जिनकी मौत अब करीब है तो उस दौरान उनकी जो respiration प्रोसेस होती है वो इरेगुलर हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डेप्थ, यानी कि जो नॉर्मल पर्सन होते हैं, जो नॉर्मल मैन होते हैं, वो क्या करते हैं कि प्रत्येक respiration के दौरान इंस्पायरेशन और एक्सहेल के दौरान 500 सीसी एयर को वो इनहेल और एक्सहेल करते हैं। बट अगर कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारा लंग्स होता है वो ज़्यादा अमाउंट में एयर को इनहेल कर रहा है तो उस दौरान क्या कह सकते हैं कि जो respiration है वो डीप है। लेकिन कभी-कभी जब हमारा लंग्स कम अमाउंट में एयर को इनहेल और एक्सहेल कर रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि जो respiration है वो शैलो है। नेक्स्ट हम बात करेंगे factor which increase the rate of the respiration, यानी कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि respiration रेट को इंक्रीज कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज की वजह से respiration रेट इंक्रीज हो सकता है, इमोशन की वजह से, या फिर कुछ ऐसे डिजीज जैसे कि इंडोक्राइनल डिजीज है, ये क्या करते हैं, respiration रेट को इंक्रीज करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे factor which decrease the rate of respiration. अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि respiration रेट को डिक्रीज कर रहे हैं, यानी कि कम कर रहे हैं। तो रेस्ट और स्लीप की वजह से respiration रेट डिक्रीज हो रहा है, या फिर रिस्पायरेटरी डिप्रेसेंट जैसे कि नारकोटिक ले रहा है या फिर सिडेटिव ड्रग्स ले रहा है, उसकी वजह से respiration रेट जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एबनॉर्मल ब्रीथिंग पैटर्न, यानी कि जो respiration जो प्रक्रिया है, जो सांस लेने की जो प्रक्रिया है वो अगर एबनॉर्मल हो जाती है तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, जिसमें फर्स्ट है टैकीपनिया या फिर जिसको हम पॉलीपनिया के नाम से जानते हैं।
ये कब होता है? It is increased respiratory rate over 24 breaths per minute. अगर जो हमारी श्वास दर है वो 24 ब्रीथ्स पर मिनट से ओवर है तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं? टैकीपनिया या फिर पोलिपनिया के नाम से जानते हैं, यानी कि जो हमारी रिस्पायरेटरी रेट है वो इंक्रीज कर गई है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्रेडिपनिया, यानी कि इसमें जो हमारी रिस्पायरेटरी रेट है वो डिक्रीज कर गई है। कितना डिक्रीज है? तो टेन बीट्स पर मिनट से भी जो हमारी respiration रेट है वो डिक्रीज हो गई है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एपनिया, यानी कि इसमें जो हमारी ब्रीथिंग प्रोसेस होती है, जो ब्रीथिंग पैटर्न होती है वो टेम्पोररी रूप से सिजेशन कर जाती है, उस चीज़ को हम कहते हैं एपनिया। नेक्स्ट है hyper apnoea. Hyper hyper apnoea का मतलब क्या होता है? It is increase depth of respiration, यानी कि इसमें क्या होता है, जो हमारी respiration का जो डेप्थ होता है वो इंक्रीज होता है, उसको हम क्या कहते हैं? Hyper apnoea. नेक्स्ट है आर्थोपनिया। आर्थोपनिया का मतलब क्या होता है? The client can breathe only in an upright position, यानी कि इसमें जो क्लाइंट होता है, जो पर्सन होता है, अपराइट पोजीशन में ही ब्रीथ करता है। नेक्स्ट पॉइंट है स्टेटोटस respiration. इसमें क्या होता है, जो ब्रीथिंग होती है नॉइजी होती है या फिर स्नोरिंग साउंड सुनाई देती है। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे स्ट्रिडोर। इसका मतलब क्या होता है कि अगर किसी पर्सन का अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से respiration के दौरान वाइब्रेटिंग साउंड सुनाई देती है, जो कि लैरिंजाइटिस के कंडीशन में देखने को मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट है डिप्सनिया। इसका मतलब क्या होता है? डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग, यानी कि उस पर्सन को सांस लेने में कठिनाई होगी। नेक्स्ट पॉइंट है साइनोसिस। साइनोसिस का मतलब क्या होता है कि उस पर्सन का जो स्किन होता है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, उसका कलर डिस्कलर हो जाता है या फिर ब्लू कलर का दिखाई देने लगता है। वो क्यों दिखाई देता है? जब टिश्यू में ऑक्सीजन की कमी होती है तो उस दौरान ये देखने को मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट है एनोक्सिया या फिर hypoxia. In this the lack of oxygen in the tissue. अगर टिश्यू में ऑक्सीजन की कमी होती है तो उस चीज़ को हम कहते हैं हाइपोक्सिया या फिर एनोक्सिया। नेक्स्ट पॉइंट है एनोक्सेमिया या फिर hypoxemia. It is the lack of oxygen in the blood stream. अगर ब्लड स्ट्रीम में ऑक्सीजन की कमी दिखाई देती है तो उस कंडीशन को कहते हैं एनोक्सेमिया या फिर हाइपोक्सेमिया। नेक्स्ट पॉइंट है एफेक्सिया। एफेक्सिया का मतलब क्या होता है? ए स्टेट ऑफ सफोकेशन, यानी कि ऐसा कंडीशन जिसमें पेशेंट क्या कर रहा है, जिसमें पर्सन सफोकेशन फील कर रहा है। तो इतना था respiration का टॉपिक। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे bloodpressure के बारे में।
नेक्स्ट वन हम बात करेंगे bloodpressure. Bloodpressure क्या होता है, सबसे पहले हम इसके डेफिनेशन को समझेंगे, जो कि नाम से ही पता चल रहा है ब्लड और प्रेशर, यानी कि ब्लड के थ्रू क्या किया जा रहा है, प्रेशर लगाया जा रहा है। कहाँ पे प्रेशर ये लग रहा है, ब्लड वेसल पे, यानी कि जो ब्लड वेसल की वॉल है वहाँ पे प्रेशर लग रहा है, किसके थ्रू, ब्लड के थ्रू, उसी को हम bloodpressure कहते हैं। इसके डेफिनेशन को समझेंगे। Blood pressure is the force exerted by the blood against the wall of the blood vessels as it flows through them. यानी कि bloodpressure एक ऐसा फोर्स है जो कि ब्लड के थ्रू लगाया जाता है ब्लड वेसल वॉल पे, उसी को हम कहते हैं bloodpressure. अब नॉर्मल bloodpressure कितना होता है, तो सिस्टोलिक जो होता है 120 होता है और जो डायस्टोलिक होता है वो 80 होता है। तो नॉर्मल bloodpressure एडल्ट में 120 टू 80 एम एम ऑफ एच जी होता है। नेक्स्ट वन हम बात करेंगे systolic bloodpressure. Systolic bloodpressure क्या होता है, हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रेशर को हम सिस्टोलिक bloodpressure कहते हैं और लोवेस्ट डिग्री ऑफ प्रेशर को हम डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। जो कि नॉर्मल जो सिस्टोलिक bloodpressure होता है 120 एम एम ऑफ एच जी होता है और जो डायस्टोलिक प्रेशर होता है नॉर्मल वो 80 एम एम ऑफ एच जी होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे pulse प्रेशर। Pulse प्रेशर क्या होता है, pulse pressure is the difference between the systolic and diastolic pressure, यानी कि सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर के बीच का जो अंतर होता है उसको हम कहते हैं pulse प्रेशर। Pulse प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, systolic BP minus diastolic BP. अब हम क्या करेंगे, जो pulse प्रेशर होता है सिस्टोलिक बीपी और माइनस डायस्टोलिक बीपी जो होते हैं उनमें से अगर हम माइनस करेंगे तो 40 एम एम ऑफ एच जी आता है। तो जो नॉर्मल pulse प्रेशर होता है वो होता है 40 एम एम ऑफ एच जी। जैसे कि जो सिस्टोलिक बीपी हुआ 120 और जो डायस्टोलिक बीपी हुआ 80 हुआ, तो 120 से 80 हम माइनस करेंगे तो 40 एम एम ऑफ एच जी आता है। तो जो नॉर्मल pulse प्रेशर होता है वो होता है 40 एम एम ऑफ एच जी। और जो फार्मूला होता है pulse प्रेशर का वो होता है systolic BP minus diastolic BP. Next हम बात करेंगे जो इंस्ट्रूमेंट हम बीपी को मेजर करने के लिए यूज करते हैं उस इंस्ट्रूमेंट का नाम है स्फिग्मोमैनोमीटर। इस, इस इंस्ट्रूमेंट से हम क्या करते हैं, bloodpressure को मेजर करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन क्या होता है, यूजुअली जो हाइपरटेंशन होता है यानी कि हाई बीपी, इसमें क्या होता है, जो सिस्टोलिक बीपी होता है वो नॉर्मल से एबव हो जाता है, कितना 140 एम एम ऑफ एच जी हो जाता है। लेकिन अगर 180 एम एम ऑफ एच जी सिस्टोलिक प्रेशर चला गया है तो वो क्या है, एक सीवियर कंडीशन है। नेक्स्ट है हाइपोटेंशन। हाइपो का मतलब क्या होता है, डिक्रीज। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो डायस्टोलिक bloodpressure होता है वो 80 से डिक्रीज हो जाता है, कितना, यानी कि 60 एम एम ऑफ एच जी हो जाता है, उसको हम कहते हैं हाइपोटेंशन। यहाँ पे हम इमेज के माध्यम से बताए हैं कि जो स्फिग्मोमैनोमीटर होता है वो कितने टाइप्स के होते हैं। तो एक होता है एंड्रॉयड स्फिग्मोमैनोमीटर होता है, एक मरकरी स्फिग्मोमैनोमीटर होता है और एक होता है डिजिटल स्फिग्मोमैनोमीटर होता है, जो कि ज़्यादातर जो एक्यूरेट जो रीडिंग बताती है वो मरकरी स्फिग्मोमैनोमीटर के थ्रू देखा जाता है।